नमस्कार दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों बात अगर सेहत की करें तो हर द्रिश्ची से नीम्बू बेहत लाबदायक होता है खास बात तो ये है कि सिर्फ सेहत ही नहीं नीम्बू में आपके सारे संकट दूर करने की भ को के बारे में दोस्तों अगर आपका वैपार ठीक नहीं चल रहा है तो शनीवार के दिन नीबू का ये उपाए आपको रहत पहुचा सकता है इसके लिए नीबू को चार तुकणों में काट MARY इपर जाकर चारों दिशाओं में नीम्बू का एक एक टुकड़ा फेक दें आपके ऐसा करने से दुकान या वैपार स्थल की नेगेटिव एनरजी नस्ट हो जाती है नमबर दो दोस्तो कड़ी मेनत के बाद भी सफलता नहीं मिल रही है तो किसी हनुमान मंदिर में जाए और अपने साथ एक नीम्बू और चार लोंग साथ लो जाए इसके बाद मंदिर में पहुचकर नीम्बू के उपर चारों लोंग लगा दे फिर हनुमान जी के सामने जाएगी नमबर तीन दोस्तों मानता है अगर सुई लगा नीमबू किसी बीमार के से साथ बार उतार कर चौराहे पर रख दिया जाए तो उससे वह वेक्ति जल्दी ही ठीक हो जाता है नमबर चार साथ धानिया दोस्तों जब भी आपको नीमबू का टोटका करें तो उसके बाद पीछे मुड़कर कभी न देखें तीदे अपने घर को चले जाए जब कभी आपको सड़क के चौराहे पर नीमबू या फिर मिर्च पड़ी हुई दिखाई दे तो ध्यान दे उस आपको प्यार नहीं रखना है ऐसा करने से उस वेक्ति का उतारा हुआ भार आप पर चड़ जाएगा तो दोस्तों ये थी मेरी आज की वीडियो उमीद करती हूँ मेरी ये जानकारे आपको पसंद आई होगी तो इस वीडियो को लाइक करें शेयर करें और हमारे चैनल को साथ तब तक के लिए नमस्कारे